नमस्कार दोस्तों, आपका अपनी channel baby care with fun में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सपने में बिल्ली का दिखाई देने के बारे में या फिर बिल्ली के घर में बार-बार आने के बारे में। बिल्ली का घर में आना कैसा माना जाता है। कई बार तो हम लोग सपने देखते हैं, सपने बहुत ही ज़्यादा अच्छे आते हैं, खुश होते हैं उन सपनों को देखकर, और कई बार सपने इतने बुरे आते हैं कि हमारी चीख तक उसमें निकल जाती है। आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि बिल्ली का सपने में आना या फिर बिल्ली का बार-बार आपके घर आना कितना शुभ माना जाता है। तो आइए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट करे शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए फ्रेंड्स, अक्सर हमने बिल्ली को अपने घर या उसके आसपास देखते हैं। बिल्ली को नकारात्मक का स्रोत माना जाता है। बता दें कि बिल्ली लक्ष्मी माँ की अलक्ष्मी बहन का वाहन माना जाता है। बिल्ली को दरिद्रता की निशानी माना जाता है। बिल्ली का घर में आना बहुत ही अशुभ माना जाता है, लेकिन अधिकतर लोग अपने घरों में फैशन के तौर पर आजकल बिल्ली पाल रहे भी हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि पुराने ज़माने में जब भी बिल्ली रोती थी तो हमारे घर में जो बड़े बुज़ुर्ग होते थे वो तुरंत बिल्ली को भगा देते थे, क्योंकि बिल्ली का रोना बहुत ही ज़्यादा अशुभ होता है। बार-बार बिल्ली का घर में आना किसी बीमारी का घर में बार-बार आना होता है। आपके घर में कोई ना कोई हमेशा बीमार रहेगा अगर आपके घर में बार-बार बिल्ली का आना होगा तो। बिल्ली का सपने में मल त्याग करते हुए देखना भी एक बहुत ही ज़्यादा बुरा संकेत माना जाता है। वहीं अगर आपने बिल्ली को सपने में लड़ते हुए देखा है तो ये बहुत ही ज़्यादा बुरा संकेत है, इससे आपके घर में कलह हो सकती है। वहीं अगर आप बिल्ली को नॉर्मल चलते हुए या जाते हुए सपने में देखते हैं तो वो एक शुभ संकेत माना जाता है। और अगर दिवाली के दिन गलती से आपके घर में बिल्ली आ जाए तो इससे अच्छा संकेत कभी हो ही नहीं सकता। कभी जीवन में आपके घर में पैसों की कमी नहीं आएगी। वो आपको साल भर के लिए एक ही दिन में आशीर्वाद दे जाती हैं कि जिससे आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास हो जाता है। दिवाली के दिन बिल्ली का आना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। बिल्ली का किसी घर में चुपके से बच्चे कर जाना काफ़ी ज़्यादा चुप शुभ माना जाता है। बिल्ली नकारात्मक स्रोत तो है, लेकिन बिल्ली के पैर आपके घर में किस तरह से पड़ रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है।
जिस तरीके से बिल्ली का दाएं तरीके से बाएं की तरफ आना शुभ माना जाता है, बिल्ली को सुबह सुबह देखना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। सफ़ेद बिल्ली, अगर आप किसी काम के लिए जा रहे हैं और आपने सफ़ेद बिल्ली को देख लिया तो आपका दिन बन जाएगा। सफ़ेद बिल्ली बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली होती है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe. Thank you.